हेलो दोस्तों, स्वागत है चैनल में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो उनको डिस्कस करते हैं। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा। फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव होता है एकल संक्रमणीय पद्धति के द्वारा। राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं तो उनका चुनाव एकल संक्रमणीय पद्धति के द्वारा होता है। प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे? जीवी मावलंकर। लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे जीवी मावलंकर। राज्यसभा के कितने सदस्य प्रति दो वर्ष के बाद सेवानिवृत्त हो जाते हैं? तो एक तिहाई सदस्य। राज्यसभा की पहली महिला महासचिव कौन थी? B S Ramadevi. Lok Sabha और राज्यसभा में सर्वाधिक प्रतिनिधि किस राज्य से आते हैं? तो उत्तर प्रदेश से। लोकसभा और राज्यसभा में सर्वाधिक प्रतिनिधि आते हैं यूपी से। वित्त मंत्री द्वारा वार्षिक बजट किस सदन में पेश किया जाता है? तो लोकसभा में। वित्त मंत्री जो होता है वो अपना वार्षिक बजट लोकसभा में पेश करते हैं। दंड संहिता की धारा 302 किससे संबंधित है? हत्या से है। आईपीसी की धारा 302 है हत्या से। धन विधेयक परिभाषित है अनुच्छेद 110 में। धन विधेयक किसमें परिभाषित है? अनुच्छेद 110 में। और वित्त विधेयक परिभाषित है अनुच्छेद 112 में। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं है, इसका निर्णय कौन करेगा? तो लोकसभा का अध्यक्ष करेगा इसका निर्णय कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं है। धन विधेयक को राज्यसभा विचारार्थ अपने पास रख सकती है केवल चौदह दिनों तक। धन विधेयक को राज्यसभा विचारार्थ अपने पास रख सकती है केवल चौदह दिनों तक। धन विधेयक लोकसभा में प्रस्तुत करने से पूर्व किसकी अनुमति लेना आवश्यक है? तो वह राष्ट्रपति की। जब धन विधेयक को लोकसभा में प्रस्तुत करते हैं तो उससे पहले अनुमति लेनी पड़ती है किसकी? राष्ट्रपति की। अनुच्छेद 360 के तहत वित्तीय आपातकाल की घोषणा की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा। अनुच्छेद 360 के तहत वित्तीय आपातकाल की घोषणा की जाती है राष्ट्रपति के द्वारा। और धन विधेयक प्रस्तुत किया जाता है लोकसभा में। धन विधेयक कहाँ प्रस्तुत किया जाता है? लोकसभा में। एक व्यक्ति को दो या अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है अनुच्छेद एक सौ तिरपन दो के द्वारा। एक व्यक्ति को दो राज्यों का राज्यपाल राष्ट्रपति नियुक्त कर सकता है अनुच्छेद एक सौ तिरपन दो के द्वारा।
राज्यपाल की कार्यवाही की वैधता को चुनौती देने का अधिकार किसके पास होता है? तो विधानसभा को। राज्यपाल की कार्यवाही की वैधता को चुनौती देने का अधिकार होता है विधानसभा को। राज्यपाल की नियुक्ति राज्य में की जाती है। ओके दोस्तों, राज्य की शक्ति निहित किसमें होती है? राज्यपाल में। राज्य की शक्ति निहित होती है राज्यपाल में, और मुख्यमंत्री और उसकी कैबिनेट उसके सहयोग से काम करती है। राज्य कार्यपालिका का प्रधान है राज्यपाल। राज्य कार्यपालिका का प्रधान है राज्यपाल। राज्य विधानमंडल का निम्न सदन कौन सा है? तो वह विधानसभा। राज्य विधानमंडल का निम्न सदन है विधानसभा। राज्य विधानमंडल का स्थायी व उच्च सदन कहलाता है विधान परिषद। राज्य विधानमंडल का स्थायी व सदन कहलाता है विधान परिषद। विधानसभा में राज्यपाल कितने आंग्ल भारतीय सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? तो केवल एक को। विधानसभा की न्यूनतम तथा अधिकतम सदस्य संख्या कितनी होती है? तो विधानसभा में न्यूनतम साठ और अधिकतम 500 हो सकती है, पर गोवा कुछ राज्यों को छोड़कर। विधान परिषद के कितने सदस्य राज्यपाल द्वारा मनोनीत किया जाता है? तो एक बटा दो सदस्य। राज्य मंत्रिमंडल सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो विधानसभा के प्रति। विधान परिषद तथा विधानसभा पद के लिए न्यूनतम आयु कितनी होती है? तो विधान परिषद के लिए तीस और विधानसभा के लिए हो जाएगी पच्चीस। ऐसे दोस्तों दोस्तों पच्चीस साल एक तो होती है लोकसभा के लिए, ओके, और तीस साल हो जाएगी राज्यसभा के लिए। गवर्नर द्वारा जारी किया गया अध्यादेश मंजूर किया जाता है विधानमंडल द्वारा। गवर्नर द्वारा जारी किया गया अध्यादेश मंजूर किया जाता है विधानमंडल के द्वारा। विधानसभा के दो सत्रों के बीच का अंतराल कितना होता है? छह महीने का। विधानसभा के दो सत्रों के बीच का अंतराल छह महीने का होता है। प्रत्येक राज्य के लिए एक विधानमंडल की व्यवस्था की गई है अनुच्छेद एक सौ सत्तर के अंतर्गत। राज्य मंत्रिपरिषद का प्रधान कौन होता है? तो होता है मुख्यमंत्री। लघु संविधान मिनी कॉन्स्टिट्यूशन कहा जाता है बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर को।
संसद का सदस्य नहीं होने पर कोई मंत्री अपने पद पर बना रह सकता है छः महीने तक। संसद का सदस्य नहीं है फिर भी वो अपने पद पर बना रह सकता है छः माह तक। तो दोस्तों ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।